Welcome back दोस्तों, मेरा नाम है रूपम और आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं बात करने वाला होंडा की गाड़ी के बारे में, that is Honda PCX 150 के बारे में। काफी लोग मुझसे इस गाड़ी के बारे में पूछ रहे थे because ये जो गाड़ी है वो बहुत ही IMPRESSIVE है, मैक्सी स्कूटर में आती है और इसका डिजाइन एंड लुक ही इसका सबसे अट्रैक्टिव पार्ट है। आज मैं बताऊंगा इसके गाड़ी के स्पेसिफिकेशन, प्राइसिंग और कब ये इंडिया में लॉन्च हो सकती है, सारी चीजें बताऊंगा इस वीडियो में। तो आखिरी तक वीडियो देखना बिल्कुल भी मत मिस करना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। और वीडियो स्टार्ट करने पहले नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है रेड कलर में, उसको क्लिक करके ग्रे में कन्वर्ट कर देना है। उसके बाद बेल आइकन उसको भी क्लिक कर देना, नहीं तो कोई वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को नहीं आएंगे। सो दोस्तों, होंडा की जो सबसे पॉपुलर और सबसे ज्यादा मैन्युफैक्चर्ड जो गाड़ी है, स्कूटर है एशियन मार्केट में, वो है honda PCX 150 और ये बहुत ज्यादा सक्सेस है बाहर कंट्रियों में। इंडिया में अभी तक इस गाड़ी का लॉन्चिंग नहीं हुआ है और अभी तो लॉकडाउन के कारण इस गाड़ी के कुछ अपडेट्स भी नहीं है। लेकिन काफी लोग बोलेंगे कि ये गाड़ी यार बहुत दिनों से पेंडिंग है, इंडियन मार्केट में आई नहीं है। तो एक अपडेट आपको दे देता हूँ छोटा सा। ये गाड़ी अभी तो नहीं आएगी, अभी फिलहाल तो नहीं आएगी, लेकिन हाँ दिसंबर तक आने के इसके चांसेस काफी ज्यादा है। गाड़ी के पास ये एक अच्छा मूव है होंडा के पास, अगर वो ये लॉन्च कर देती तो शायद ये बहुत बड़ा सक्सेस होगा इस गाड़ी के लिए। अगर मैं बात करूं इसके डिजाइन की, तो डिजाइन में one of the best maxi scooter आपको ये देखने को मिलता है। डिजाइन ही मैक्सी स्कूटर टाइप का है। मैक्सी स्कूटर में होता क्या है, जो फ्लोर बोर्ड है वहाँ पे पार्टीशंस होते हैं, इसके व्हील्स बड़े होते हैं और इसमें ज्यादा स्पेसिस होता है। फ्रंट एंड की बात करूं तो आपको पूरा फेड मिलता है और फेड के अंदर ही सारी चीजें आपको देखने को मिलती है। फ्रंट में आपको हेडलाइट देखने को मिलता है, वो भी LED headlight, जो इंडिकेटर्स है उसके थोड़ा यूनिक डिजाइन आपको देखने को मिलता है। सीट की बात करूं तो सिंगल सीट है और प्लस जो सीट की क्वालिटी है बहुत अच्छी है, बहुत लॉन्ग सीट है, वो लोग बहुत ही कंफर्टेबली इस गाड़ी में बैठ सकते हैं। अगर मैं बात करूं रियर एंड की, तो रियर एंड में आपको एक्स शेप में टेल लाइट देखने को मिलता है जो अगेन LED में आता है। तो फीचर लोडेड गाड़ी तो है ये गाड़ी। बस इसकी जो व्हील्स है, व्हील्स इसके सबसे हाईलाइटिंग पार्ट है। 14 इंच के व्हील्स आपको देखने को मिलते हैं, 8 स्पोक व्हील मिलता है जो कि अगेन इस गाड़ी को काफी एनहांस करता है लुक वाइज। ये तो बात होगी इसके डिजाइन की। अब बात करें इसके इंजन स्पेसिफिकेशन, यहाँ पे 150 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, लेकिन एक्चुअल में 149 सीसी का है। Single cylinder liquid cooled engine है। यस, इस गाड़ी में मतलब स्कूटर में आपको लिक्विड कूल्ड देखने को मिलता है। फ्यूल इंजेक्शन है जिसको होंडा बोलता है प्रोग्राम फ्यूल इंजेक्शन, वो आपको इसमें देखने को मिलता है, जो पावर आउटपुट निकालता है 13.3 bhp का पावर आउटपुट एंड जो टॉर्क आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है that is 14 Newton metre इसका टॉर्क। और इसमें लगा हुआ CVT transmission जो होंडा की पैटर्न गियर ट्रांसमिशन है। और ये है SOSC engine. और SOSC engine क्या होता है, सिंगल ओवरहेड क्रैंकशाफ्ट होता है, सिंगल होता है और किसी किसी DOSC तो डुअल ओवरहेड क्रैंकशाफ्ट होता है। तो इसमें SOSC लगा हुआ है। स्कूटर के हिसाब से SOSC भी दे रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है। SOSC हमारे इंडिया में Yamaha R15 version 3 में देखने को मिलता है, ऐसे टाइप के इंजन में, वो चीज आपको इस गाड़ी में देखने को मिलती है। इस गाड़ी में आपको देखने को मिलता है स्टार्ट स्टॉप फैसिलिटी। यस, अगर आप आइडल खड़े तो आपकी गाड़ी बंद हो जाएगी और जैसे आप एक्सेलेरेटर या ब्रेक प्रेस करते हैं अगेन आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी and then you good to go. एक और चीज, इस गाड़ी के जो दो वेरिएंट और आते हैं, एक हाइब्रिड आता है और एक इलेक्ट्रिक आता है, वो एशियन मार्केट में, अभी शायद इंडियन मार्केट में वो तो नहीं आएगा, सिंपल नॉर्मल जो पेट्रोल वाला वो ही आएगा। अब बात आती है इस गाड़ी के फीचर्स एंड स्टाइलिंग की। फीचर लोडेड गाड़ी तो है ही, एलईडी हेडलाइट ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, ये ऑलरेडी एलईडी हेडलाइट के साथ आता है। इसका जो मेन फीचर है वो है इसका की वाला जो पार्ट है, वहां पे आपको देखने को मिलता है। की में हेल लॉट ऑफ फीचर्स आपको देखने को मिलता है, जैसे कि आप इससे बूट्स ओपन कर सकते हैं, इससे आपके फ्यूल टैंक ओपन कर सकते हैं, प्लस इसमें स्टार्ट एंड स्टॉप का सिस्टम भी दिया हुआ है। इसमें आपको मिलता है कीलेस के साथ, और इसमें और एक्स्ट्रा एक और देखने को मिलता है फाइंड your की होल, वो भी आपको देखने को मिलता है। जो की होल है वो ब्लिंक करता रहता है एलईडी लाइट के साथ। इस गाड़ी में आपको देखने मिलता है किल स्विच का बटन और मिलता है स्मार्ट कंट्रोलर का फंक्शन भी, मतलब बहुत कुछ है इसके की वाले पार्ट में। अपार्ट फ्रॉम that अगर मैं इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करूं तो ये फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन है, लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, like odometer, trip meter, fuel gauge, odometer, सारी चीजें आपको इसमें देखने को मिल जाती है। हाँ, इसमें गियर पोजीशनिंग इंडिकेटर नहीं होगा क्योंकि ये ऑटोमेटिक गाड़ी है, तो इसमें गियर पोजीशनिंग इंडिकेटर नहीं होगा। अगर PCX 150 की बात करूं तो इसके जो बूट है, बूट में आपको USB port भी देखने को मिलता है और बूट लाइट भी देखने को मिलता है। बूट स्पेस की बात करूं तो इसमें ऑलमोस्ट 28 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। That means एक फुल फेयर्ड हेलमेट पूरा का पूरा आ जाएगा, उसके बाद भी बहुत जगह रहेगी। बात करूं उसके साइकिल पार्ट्स के, अपार्ट फ्रॉम that जो इंजन होता है, डिजाइन होता है, उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती है, वो है इसका सस्पेंशन सेटअप। इसमें 37 mm का फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक देखने को मिलता है और पीछे डुओ सस्पेंशन देखने को मिलता है, जो कि आपको राइड एंड कंफर्ट ज्यादा अच्छा प्रोवाइड करती है। अपार्ट फ्रॉम that अगर मैं बात करूं इसके ब्रेकिंग डिपार्टमेंट की तो 220 mm का फ्रंट डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है, पीछे आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक देखने को मिलता है। इसमें आपको सिंगल चैनल ABS भी मिलता है और इसमें कॉम्बी ब्रेक सिस्टम भी मिलता है। मतलब दोनों ऑप्शन है, जो भी आपको लेना है, आप उसमें पैसा कम ज्यादा जैसा करना वो भी कर सकते हैं। वही अगर मैं सीट हाइट की बात करूं तो 764 mm का सीट हाइट देखने को मिलता है और जो सीट हाइट है वो मेरे को काफी इंप्रेसिव लगा, काफी लो है, जिसकी 5 फुट 5 इंच भी अगर हाइट है और 5 फुट 2 या 3 भी है, वो भी ये आदमी गाड़ी चला सकता है बहुत इजीली है। गर्ल्स के लिए काफी रिकमेंडेड है ये गाड़ी इन एशियन कंट्री, क्योंकि वो इजीली इस गाड़ी को चला सकते हैं, ज्यादा हाइट नहीं है, because इतने बड़े बड़े व्हील होते हुए भी इसकी जो सीट हाइट है वो ज्यादा बड़ी नहीं है। और इसका वेट की बात करूँ तो 131 kg का है इसका ड्राइव वेट, जो अगेन बहुत अच्छा है। इस जो ड्राइव वेट है ये ऑलमोस्ट एक्टिवा या तो आप बर्गमैन देख लो, इसके इक्विवेलेंट ही इसका जो वेट आता है। अब बात आती है इसकी प्राइसिंग है, अगर इंडियन मार्केट में लॉन्च होती है तो ऑलमोस्ट 1.5 लाख रुपए की होगी गाड़ी। अब क्यों होगी, क्योंकि 150 सीसी की गाड़ी है, BS6 के साथ आएगी, तो सब कुछ अगर मिला के देखा जाए तो ये 1.5 लाख तक आ जाएगी, आराम से हो जाएगा। हो सकता है इससे ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन मेरे एक अनुमानित है कि 1.5 लाख के अंदर ये गाड़ी आ जाएगी। बात आती है इसकी लॉन्चिंग की, मैं ऑलरेडी लॉन्चिंग का मैं पहले ही बता दिया, मैं स्टार्टिंग में बता देता हूँ, लास्ट तक मैं खींचता नहीं हूँ। जिन लोगों को याद नहीं है, ये गाड़ी अभी तो लॉन्च नहीं हो रही है, लेकिन हाँ दिसंबर तक या दिवाली के बाद कभी भी ये हो सकती है, लेकिन होने के चांसेस है ज्यादा। सो फ्रेंड, कैसा लगा इन्फॉर्मेशन अबाउट this scooter? अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना, नहीं तो सब्सक्राइब करना, और अच्छा लगा तो प्लीज शेयर करना। और इस गाड़ी से रिलेटेड कोई भी सवाल हो जाए, कुछ भी हो तो प्लीज ये जो इंस्टाग्राम का जो हैंडलर है इसको फॉलो करें विदिन 24 our, और कुछ भी हो तो मैं रिप्लाई दे दूंगा। टिल then bye and ciao.